अरे तुमने ये ख़बर पड़ी अस्ती साल के कुवारे बूड़े ने कल शादी कर ली वो कहते हैं ना मौत और मुसीबत कभी बोल के नहीं आती है अब देखो ना इस बूड़े ने पूरी जिंदगी समझदारी दिखाई और आखरी वक्त में विचारा किसल गया अब चलो यार आज मौसम बड़ा हसीन है और मेरी चुट्टी भी है एक काम कर एक पववा मंगा ले अच्छा तो यह बाते हो रही है याद रखना अगर आस तुम पी कर आगे ना तो मैं हमेशा के लिए घर चोड़के चली जाओंगी यार तो यह बात तुम ढंक से भी तो बोल सकती हो ना मैंने तुम्हारे बात कभी काटी है यार वह पववा कैंसल कर दे मेरी बीवी ने बात यह ऐसी बोल दी दो पोतल मंगा ले आज पार्टी करें यह जरा इधर आना तो यह क्या है पांच हजार का चलान इतनी बड़ी बड़ी आंखों से तुमको रेड लाइट नहीं दिखती है क्या रेड लाइट तू दिखी थी पर वो पुलीस वाला नहीं दिखा अचानक से सामने आ गया तुम्हारी बेहन को शादी कि इतनी भी क्या जल्दी थी आरे बुस्से बोलती एक से लड़कों की लाइन लगा देता है लाइन अरे लड़के तो मिली रहे थे उसे फिर अपने ड्राइबर पर शादी क्यों वह बड़ा बत्तामीज हो गया था और उसे सबक सिखाना बहुत जरूरी था अब अब एक मस्त जर्क सुनाओं क्या नई अचा सुनाओ सुनाओ आज मैं काम कर रही थी ना गारी बढ़िया था एक और सुनाओ और अभी तो मैंने जोकी नहीं सुनाओ अरे अभी तो तुमने बोला कि तुम काम कर रही थी क्यों अब प्रिशान नहीं जगड़ा खतम हो गया मतलब जगड़ा कतम हो गया इसले परिशान हो अरे नहीं यार जो गालियां उसको देनी थी ना वो अब याद आ रही है क्या हूं क्या किसके खयालों में गूमो ऐसा क्या देख रहे हो अरे वाव हमारे शादी के अल्बम इस दिन तुम कितने खुश लग रहे थे ना वही तो मैं भी कहना चाहा रहा था पहले में कितना खुश रहता था एक बात पूछू पूछो मान लो मैं मर गई तो क्यों मान लूँ अरे मान लो न मैं मर गई अरे जो हो ही नहीं सकता कैसे मान लू अच्छा मान लो तुमारे शादी सामने वाली पड़ोसन से हो जाए तो मान लिया फिर खत्म बाइबाई टाटा गुडबाई गया हेलो हेलो तुमने अपनी कार बेच दी पर वो कार तो मुझे दहेज में मिली थी वो मेरे पापा की आखरी निशानी थी अभी की अभी जाओ कार वापस लेके आओ नहीं तो मैं हमेशा के लिए घर छोड़के चली जाओंगी बेबी मुझे नहीं लगा था कि तुम्हें इस बात को इतना सीरियस ले लोगी अगर ये बात मुझे पहले पता होती तो मैं इस कार को बहुत पहले बेज देता